नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे adoption के ऊपर। adoption में काफ़ी ज़्यादा परेशानी आती है। अगर आपके बच्चे नहीं हैं, अगर आपको किसी बच्चे को गोद लेना है तो उस कंडीशन में कारा का प्रोसीजर है। जो सेंट्रल एडॉप्टिव रिसोर्स बॉडी है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर है, मतलब इतनी आसानी से बच्चे आपको गोदनामा में मिलते नहीं हैं। अब एक judgement आया है, काफ़ी महत्वपूर्ण judgement है और इस judgement को हम कहते हैं Thomas P and another's versus state of Karnataka का judgement. इस judgement में जो डिक्लेयर किया गया वो ये बताया गया कि फैमिली कोर्ट जो टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन जिसको है, प्रॉपर टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन जिनको है, वो बच्चे के child adoption को डील कर सकते हैं। ये किसने कहा? केरला हाई कोर्ट ने कहा। क्यों कहा? उसके पीछे कुछ कारण है। सबसे पहली बात तो ये, ये केस ऐसा था जहां पर एक जो कपल है, मान लीजिए हस्बैंड वाइफ, उनके बच्चे नहीं हो रहे थे, उन्होंने सारे प्रयास कर लिए, उसके बाद भी बच्चे नहीं हो रहे थे। उनके ही परिवार के दूसरे जो सदस्य थे उनके तीन या चार बच्चे थे, जिनमें से एक बच्चा वो गोद देने के लिए तैयार थे। जब ये पिटीशन लोअर कोर्ट में डाली गई, फैमिली कोर्ट के सामने लेकर के गई गई, तो फैमिली कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया। बोला भाई हमारे पास में ऐसे कोई पावर नहीं है जहां पर हम बच्चे के गोदनामा को कर सकें, आप तो सारा का जो प्रोसीजर है उसको कंप्लाई करो। अब ये परेशान हो गए। परेशान होने के बाद मैं हाई कोर्ट पहुंच गए। कहाँ? केरला हाई कोर्ट। जब केरला हाई कोर्ट गए तो वहाँ पर काफ़ी बात विवाद के बाद एक निष्कर्ष निकला और एक judgement काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको भी ध्यान रखना चाहिए अगर आप adoption को डील करना चाहते हैं, अगर आप किसी बच्चे को गोद लेना चाहते हैं या बच्चे को गोद देना चाहते हैं, तो कोई भी जो फैमिली कोर्ट है अगर उसको कॉम्पिटेंट या प्रॉपर ज्यूरिसडिक्शन है तो उस कंडीशन पर वो बच्चे के गोदनामा का निर्धारण कर सकेगी। कैसे कर सकेगी? उसके लिए कानून है। कौन-कौन से कानून? वेलफेयर ऑफ चाइल्ड का पहला तो कानून है जो कि जे जे एक्ट जिसको हम लोग बोलते हैं, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट, जो कि है care and protection of children के लिए 2015 का कानून है। उसके बाद में जे जे एक्ट के कुछ रूल्स भी बने हुए हैं, मतलब juvenile justice care and protection of children rules 2014 और adoption रेगुलेशन 2017 में जो लाए गए थे, जिसके थ्रू कारा को भी ऑपरेट किया जाता है। तो कारा का जो प्रोसीजर है वो तो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन यहाँ पर अगर किसी रिश्तेदार के बच्चे को आपको गोद लेना है तो उस कंडीशन पर आपको हो सकती है आसानी, जहाँ पर आपको करना क्या है, करना ये है कि आप जाइए अपने जो भी कंसर्निंग फैमिली कोर्ट है, फैमिली कोर्ट में एक adoption का एप्लीकेशन दीजिए, जो मैंने आपको कानून बताया उनके अंतर्गत कोर्ट आपके एप्लीकेशन को कंसीडर करेगी। अगर नहीं करती है तो आप रेफरेंस दे सकते हैं। किसका रेफरेंस? जो मैं आपको judgement बता रहा हूँ। ये judgement है Thomas P and another versus state of Karnataka का judgement. तो ये आपको काफ़ी ज़्यादा काम आने वाली बात है।
अब ध्यान ये रखना है कि इस पर्टिकुलर judgement में रिलेशनशिप इंपॉर्टेंट था, क्योंकि इनके भाई के ही बच्चे थे ना, तो इस वजह से अगर आपके भी कोई रिलेटिव के बच्चे अगर आप गोद लेना चाहते हो या कोई देना चाहते हो तो आपको इस प्रोसीजर को कंप्लाई करना है। फिर कारा के प्रोसीजर को आपको कंप्लाई नहीं करना, जो कि काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती है, जिसमें टाइम ज़्यादा लग जाता है, थोड़े धक्के ज़्यादा खाने पड़ते हैं। बट जो प्रोसीजर मैंने अभी आपको adoption संबंधित बताया वो काफ़ी बेहतर है, जिसे आप फॉलो कर सकते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। adoption संबंधित कोई अगर आपके प्रश्न हैं आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से डायरेक्टली अपॉइंटमेंट बुक करके आपकी और मेरी हो जाएगी बात। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित रहें। अगले पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे मैरिटल रेप के बारे में। जी हाँ, मैरिटल रेप यानी शादी के बाद जो महिला होती है उसके साथ अगर शारीरिक शोषण पति के द्वारा किया जाए या ज़बरदस्ती शारीरिक संबंध बनाए जाए तो उसे क्या मैरिटल रेप माना जाएगा, और माना जाएगा तो क्या इसमें भी सज़ा का प्रावधान है। माननीय दिल्ली हाई कोर्ट उच्च न्यायालय में एक मामला चल रहा है, क्या अपडेट है अगले वीडियो में ज़रा डिस्कस करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कानून की जानकारी जो आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे।